Welcome बच्चों, हम पढ़ रहे हैं विज्ञान भारती सेकंड कक्षा सात, अभ्यास कार्य पुस्तिका, इकाई चार, भौतिक तथा रासायनिक परिवर्तन। अपने दैनिक जीवन में अनुभव किए जाने वाले कुछ परिवर्तनों के पहले एवं परिवर्तन के पश्चात की स्थिति को लिखें। पदार्थ है, देखिए, परिवर्तन के पहले की स्थिति, कारक और परिवर्तन के बाद की स्थिति। तो सबसे पहले हम लेंगे मोम। इसकी पहले की स्थिति क्या है? ठोस। ऊष्मा यानी गर्म करने पे क्या हो जाएगा? पिघल जाएगा। तो परिवर्तन के बाद की स्थिति क्या हो जाएगी? द्रव। अब हम लेंगे जल। जल की पहले की स्थिति क्या है? द्रव। फ्रीजर में ठंडा करने पर बर्फ बन जाएगा, तो परिवर्तन के बाद की स्थिति क्या है? ठोस। नमक ठोस है। आर्द्रता यानी इसमें थोड़ी सी नमी मिलाएंगे तो परिवर्तन के बाद की स्थिति क्या हो जाएगी? द्रव। ओस की बूंद द्रव। सूर्य का प्रकाश पड़ने पे क्या होता है बच्चों? ओस की बूंद वाष्प बन के उड़ जाती है, तो वाष्प या गैस। रासायनिक परिवर्तनों में नया पदार्थ बनता है। इस प्रकार के परिवर्तन में पदार्थ की पूर्व स्थिति को प्राप्त नहीं किया जा सकता। अपने दैनिक जीवन के अनुभव के आधार पर निम्नलिखित तालिका में पदार्थों के कारक व परिवर्तन के पूर्व तथा बाद की स्थिति का सही मिलान कीजिए। वस्तु पूर्व की स्थिति, कारक और बाद की स्थिति। कागज पहले कैसा रहेगा? सफेद। ज्वाला यानी जलाने पे कैसा हो जाएगा? काला। स्टार्च यानी आलू आप काट के देखिए या चावल का पानी ले लीजिए तो पहले कैसा रहेगा? लगभग सफेद या पीला। आयोडीन विलयन डालने पे क्या हो जाएगा? नीला या काला। हल्दी पीला। साबुन से संपर्क में आने के बाद कैसी हो जाएगी? लाल। चीनी कैसी है? सफेद। ऊष्मा यानी गर्म करने पे किस कलर में चेंज हो जाएगी? भूरा। नेक्स्ट कह रहा है दिए गए कथनों में असत्य कथन को छांट कर उन्हें सही करें। कागज को छोटे टुकड़ों में बांट देना रासायनिक परिवर्तन नहीं है, तो ये सत्य है बच्चों। कागज को छोटे टुकड़ों में बांटना भौतिक परिवर्तन है। पत्तियों से खाद बनना एक भौतिक परिवर्तन है, तो यह असत्य है। तो हम यहाँ पे इसको लिखेंगे चेंज करके कि पत्तियों से खाद बनना एक रासायनिक परिवर्तन है। आप इसको सही करके लिखिए। मोमबत्ती का जलना रासायनिक परिवर्तन है, तो ये सत्य है, तो हमें इसे नहीं चेंज करना है। भाप का ठंडा होकर बूंदों में परिवर्तित होना भौतिक परिवर्तन नहीं है, तो यह सत्य है, तो हम इसको चेंज करके लिखेंगे कि भाप का ठंडा होकर बूंदों में परिवर्तित होना भौतिक परिवर्तन है। ठीक है, अब ये सही हो गया, ऐसे आप लिख लीजिए। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित परिवर्तनों में भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन तालिका में लिखें। प्रकाश संश्लेषण, पानी में शक्कर घोलना, कोयले का जलना, मोम का पिघलना, भोजन का पाचन, कांच का टूटना। इनमें हमें लिखना है बच्चों कौन भौतिक परिवर्तन और कौन रासायनिक। तो इनमें से भौतिक परिवर्तन है पानी में शक्कर घोलना, मोम का पिघलना, कांच का टूटना। रासायनिक परिवर्तन है प्रकाश संश्लेषण, कोयले का जलना और भोजन का पाचन। नेक्स्ट कह रहा है नीचे दिए गए कथनों में रिक्त स्थान को नीचे दिए गए शब्दों की सहायता से भरिए। शब्द दिया भौतिक परिवर्तन, नया पदार्थ, रासायनिक परिवर्तन, उत्क्रमणीय और जंग। तो इसके आधार पे हमें भरना है। तो बगीचों में खुले रखे लोहे की बेंचों में डैश लग जाता है। क्या लग जाता है? हम यहाँ पे भरेंगे जंग। यह एक डैश परिवर्तन है। तो कैसा परिवर्तन है? रासायनिक। इसमें क्योंकि इसमें एक डैश बनता है, क्या बनता है? नया पदार्थ बनता है। तो आप फिलअप कर लीजिए। चीनी को पानी में घोलना डैश परिवर्तन है। तो देखिए यहाँ पे दिया तो हम लिख देंगे भौतिक परिवर्तन है। भौतिक परिवर्तन सामान्यतः डैश होते हैं। तो भौतिक परिवर्तन सामान्यतः उत्क्रमणीय होते हैं। दूध से दही में परिवर्तन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? इसका रंग परिवर्तित नहीं होता, ये सत्य है। इसके स्वाद में परिवर्तन हो जाता है तो ये सत्य है। दही से दूध को पुनः प्राप्त नहीं किया जा सकता, तो ये सही है बच्चों। यह द्रव से ठोस में बदल जाता है, ये कथन गलत है बच्चों कि द्रव से ठोस में नहीं बदलता, ये कोलाइड विलयन में बदलता है। ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ डिटेल लिख दिया है कि यह द्रव से कोलाइड विलयन में बदलता है। अब उपरोक्त के आधार पर नीचे दिए गए विकल्पों में से सही चुनें। अब इसके आधार पर देखिए ऐसा ऑप्शन सही होना चाहिए था जिसमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों सही हो, जबकि यहाँ पे ऐसा कोई ऑप्शन है ही नहीं। तो कथन एक व दो सही है तो ये भी नहीं सही है। फिर ये कह रहा है कि कथन एक व तीन सही है तो ये भी नहीं सही है। फिर ये कह रहा है कथन एक, तीन व चार सही है तो ये भी नहीं सही है। कथन एक व चार सही है तो ये भी नहीं सही है बच्चों। कोई विकल्प पूर्णतः सही सत्य नहीं है। तो अब आप देखिए कोई विकल्प पूर्णतः सत्य नहीं है। तो अब आप देखिए इनमें से आपको सही विकल्प चुनना था तो ये भी नहीं सही है, ये भी नहीं सही है, ये भी नहीं सही, ये भी नहीं सही। तो हम टिक करेंगे ऑप्शन ई पे, कोई विकल्प पूर्णतः सत्य नहीं है, क्योंकि हमारा वन, टू और थ्री तीनों ही सत्य है। नेक्स्ट, मोम का पिघलना एक भौतिक परिवर्तन है जिसमें मोम ठोस से द्रव अवस्था में बदल जाता है। आसपास होने वाली इसी प्रकार के दो उदाहरण को लिखिए। तो हम लिखेंगे, पहला है फोटोक्रोमेटिक चश्मा, धूप में रंगीन तथा छाया में रंगहीन हो जाता है। ये बहुत मज़ेदार एग्जाम्पल है बच्चों भौतिक परिवर्तन का। नेक्स्ट, नेप्थलीन बॉल खुले में रखने पर ठोस से वाष्प में बदल जाता है। समझाइए कि लकड़ी का जलना एवं लकड़ी के दो भागों में काटना दो भिन्न प्रकार के परिवर्तन क्यों हैं।
तो आंसर हम लिखेंगे, लकड़ी का जलना रासायनिक परिवर्तन है क्योंकि जलने पर राख में बदल जाती है। जलने पर ये राख में बदल जाती है जिससे पुनः लकड़ी नहीं प्राप्त की जा सकती। जबकि लकड़ी का काटना भौतिक परिवर्तन है क्योंकि इसमें लकड़ी के आकार में परिवर्तन होता है परंतु कोई नया पदार्थ नहीं बनता है। नेक्स्ट, जब कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी में प्रवाहित किया जाता है तो चूने का पानी दूधिया हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? निम्नलिखित समीकरण को पूरा करें। सी ए ओ एच टू यानी चूना प्लस सी ओ टू, ये दोनों बच्चों आपके आपस में क्रिया करते हैं और क्या बना लेते हैं, सी ए सी ओ थ्री और एच टू ओ। यहाँ पे एक प्रक्षेपित बन जाता है सी ए सी ओ थ्री का और इसी का रंग दूधिया रंग होता है जिसकी वजह से ये दूधा, दूधिया दिखाई देता है। नेक्स्ट कह रहा है बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य है अथवा असत्य। पत्तियों से खाद का बनना एक रासायनिक परिवर्तन है, ये सत्य है। लकड़ी के लट्ठे को टुकड़ों में काटना एक रासायनिक परिवर्तन है, ये असत्य है, अभी हमने ऊपर देखा। आयरन और जंग एक ही पदार्थ हैं, ये असत्य है बच्चों। भाप का संघनन एक रासायनिक परिवर्तन है, ये भी असत्य है। फाइव, चावल का पकना एक भौतिक परिवर्तन है, ये कथन असत्य है बच्चों। पहले की गाइडों में और बहुत से वीडियोस में आपको बताया गया है कि चावल का पकना एक भौतिक परिवर्तन है, जो कि बिल्कुल गलत है बच्चों। चावल का पकना एक रासायनिक परिवर्तन है, क्यों? क्योंकि हम पके हुए चावल से वापस चावल को प्राप्त नहीं कर सकते हैं और हमारा भौतिक परिवर्तन यही कहता है कि पदार्थ को पुनः प्राप्त किया जा सके। तो हम इसमें चावल को फिर से प्राप्त नहीं कर सकते हैं, चावल भात बन जाता है, ठीक है, और उसकी क्वांटिटी में भी परिवर्तन हो जाता है। तो चावल का पकना एक रासायनिक परिवर्तन है। तो ये कथन जो है यहाँ पे जो लिखा है चावल का पकना एक भौतिक परिवर्तन है, ये कैसा कथन होगा? असत्य कथन होगा। आगे देखिए, निम्नलिखित के दो दो उदाहरण लिखिए। रासायनिक परिवर्तन के मोमबत्ती का जलना, बीज का पौधा बनना। उत्क्रमणीय भौतिक परिवर्तन का मोम का पिघलना और बर्फ का जमना। फिर कह रहा है सोचो और बताओ। देखिए बच्ची सोच रही है। निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़कर सही विकल्प चुने। किसी पदार्थ के विलयन से शुद्ध क्रिस्टल प्राप्त करने की प्रक्रिया क्रिस्टलीकरण कहलाती है, क्रिस्टलीकरण कहलाती है। क्रिस्टलीकरण भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है।
तो क्या सिर्फ कथन एक सत्य है, सिर्फ कथन दो सत्य है, दोनों कथन सत्य हैं या दोनों कथन असत्य हैं? तो बच्चों दोनों कथन सत्य है। क्रिस्टलीकरण एक भौतिक परिवर्तन है क्योंकि उसको फिर से हम पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। निम्नलिखित में से क्रिस्टलीकरण द्वारा किन पदार्थों का शुद्ध रूप प्राप्त किया जाता है? फिटकरी, नमक, कॉपर सल्फेट, ये सभी। तो इन तीनों को प्राप्त किया जाता है तो हमारा ऑप्शन डी ये सभी सत्य हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन कह रहा है भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तनों के गुणों को पहचान कर उनके सम्मुख भौतिक परिवर्तन या रासायनिक परिवर्तन लिखें। परिवर्तन के बाद पूर्व की स्थिति को प्राप्त किया जा सकता है। तो भौतिक परिवर्तन अभी चावल वाले एग्जाम्पल से मैंने क्लियर किया। परिवर्तन के पश्चात नया पदार्थ नहीं बनता है, भौतिक परिवर्तन। जबकि चावल बनने के बाद क्या बन जाता है? भात बन जाता है बच्चों, चावल नहीं रह जाता है। यह परिवर्तन स्थायी होता है, तो जो स्थायी होता है वो होता है रासायनिक परिवर्तन। परिवर्तन के पश्चात नया पदार्थ बनता है तो वो हो जाता है रासायनिक परिवर्तन। पदार्थ के भौतिक गुणों में परिवर्तन होता है तो वो होता है भौतिक परिवर्तन। यह परिवर्तन उत्क्रमणीय होते हैं तो कौन होते हैं? भौतिक परिवर्तन। पदार्थ के भौतिक एवं रासायनिक गुण बदल जाते हैं तो ये होता है रासायनिक परिवर्तन।
बाय बाय बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में।